हेलो फ्रेंट्स हुँछू विजे अने तमारू खुब खुब सवागत्चे मारी यूटूब चैनल मा मित्रो आपणे बेलिफ नी मेन परिक्षानी तैयारी रिलेटेड ना वीडियो बनावी रहा छे अगाव बेलिफ ना कारियो और फर्जो बाबत नो प्रथम वीडियो आपने ओल्रेडी अप्लोड करी दी देलो छे तेमा में बेलिफ नी भूमी का सूँँछे ने नोटिस नी बज़ाउनी कहिरीते करवानी होई छे बेलिफे तेनी विशे माहीती आपेली छे त्यार बाद आव पाड मा आव बिजो भाग छे तेनी इंदर बेलिफ ने कहिरीतनी प्रोसीजरो वह चे क्या प्रकार नी नोटिस मा शुँँ होई छे तिये विशेनी विगतवार माहीती आपड़े आ विडियो मां जोईशू आगल वधता पेला मित्रों जणावी दव के जो हजी सुधी तवे मारी साथे जोड़ाय नव होई तो मारी चैनल ने सबस्क्राइब करीने मारी साथे जुड़ाई जाओ जेनाती मारा आवनारा वीडियो नी अपडेट तमने सवती पेला मली रहे तो चालो स्टार्ट करिए सो फ्रेंट्स आगलना वीडियोमा आपणे सीख्या के बैलिफ ना कार्यों मा तैके वजत्तु आवती होई छे अने ते समंसनी बजवनी जेने करवानी ओछे ते क्या-क्या प्रकारे करवानी ओछे यंना कही रीत ते करवानी ओछे तेनी डरेक माही ती आपणे मेल दो आव उरद ना होय छे, केना रिलेडेंड कई नोटिस आवे छे, तेना वीछे, आपने माहिती मेळए उच्यू तो आगल जो आपने जो ए तो हाल ना वर्तमान समय उमां बेली पासे मोटा भागनू सिविल केसों नू अन्ए तेना प्रोसेस नी कामगेरी करवाणी होई छे, तेव अप्रे बावा दावा प्रोसेस धेमा 2 होई चे-δावा चे SP fal extra जाने एक हो बावा सकता कर से waktu व्यारत balls दावों हो सब्वस से अने दावव हो। यहे, व्यत्ति दावों क्यों country क्यो घुंता आधारित दावा ओए छे तेमा आवे छे आने रेग्यूलर दावा मा बेला करता नीचे नी मिल्कत संदर्भ मा केस होई छे ते बाबदनों समावेश थाई छे त्यार बाद रेग्यूलर दावा नों समन्स जे दावा मा मुस्लिम फक्षकारों ने लगन भक पूरा करवा छू समरी स्क्यूट दावा नों समन्स एटलेके जे दावानी रकम चेक्त प्रोमिसरी नोट लेकईत कबूलात वगेरेना 10 वेज उपर जे दावानी समन्स जे नीउपर ठावा नौए तेने समरी स्क्यूट तरीके उळखामा आवे छे तेर बाद कारण दर्षक नोटीस कारण दर्शक नोटिस एड़लेक कोईपण दावमा वचगालानो मनाई हुकम दर्म्यान, मनाई हुकम आदेशात्मक हुकम तेमाज अन्य बीची वचगालानी जारे दाद मंगाती अर्जी उपर समबलावमा आवे त्यारे तेने कारण दर्शक नोटिस तरीके और फमा आवे छे आ उपरांत फेमिली कोट मां कोई पक्षकार जारे स्त्रीक होए ने तेना किस्ता मां सिविल राहे लगन हक पूरा करवा कि छूटा छेडा मलवा अथवा पूरुष द्वारा कोई उपर जारे कैस दाखल थवाई छे ते नोटिस सामेवाला उपर बजावनी करवानी तेने कारण दर्शक नोटिस द्वारा थबाद किलेम वलतर मेलवां म можно case case है किलेम वाला व्लतर मेलवां में Case Case करेंग आपको alggot नोटिस जायी छे, तिने क्लेम नोटिस कहवाई छे, त्यार बाद दर्खास नी नोटिस, दर्खास नोटिस मा जारेक पोईपम प्रकार ना दावा के केस मा जजमेंट तता हुकम नामूं थहयेलू ओए, आ हुकम नाम मुझब सामेवाडा पक शे, जे हुकम नामनूं पालन नकरेलों भो ये तो जे अरिशदार छे ते नामधार कोट मा दर्कफास दाखल कर शे त्यारे सामेवाळा उपर नोटिस हुकम थे ली तेना उपर बजावानी हो ये आदर्कफास नी नोटिस दावाना हुकम नामू कले ं. केस मा एवड उपर जारे पालन न करे त्यारे सामा पक्स कारने नोटिस आमीना आपीने आखरी तक आप आमा आवे छे त्यार बाद मनाई हुकम, आदेशात्मक हुकम, वच गालानों मनाई हुकम वगेरे तो तेनी अंदर जो ये डिटेल वाबते तो जारे खास करीने दिवानी केसो मा कोई जमिन, भाग, सुखाकारी सेढा, मारग, माली की पणू, कपजा सबन्दे वादी पक्स, सिविल कोट माँ प्रतिवादी के सामा उपर, सामेवाला उपर दिवानी दावो दाखल करे त्यार उबोक करी, मूल हेतुमा फेर फ्यार, वादी प्रत्य नुख्षानी थेए त्यास में वादी पक्स सामेवाला उपक्स दावानी साथे, आंक 5 नी अरजी आपीने तेमा उपरोक्त दावाना समर्थन मा वच गाला नो के दर्म्यान मनाई हुकम, कायमी मनाई हुकम नी मांग अधेश फर्म आवे ती आधेश ने सामेवाला ने जान करवानी मनाई हुकम नी process केवाय छे तो आनी अंदर जे सेडा पकसणा ने जे आवा case हो छे ते बावते लेकोई खोटु नो थाई ते बावते नी जे process थाई छे ते process आनी आमा करवालमा आवे छे त्यार बाद पंचन अमानी नोटिस, तो अमा अ प्रह्माने, क्यारे yn辞ा नम़ं कोर्वुवारिये थे द्यारे नाम्धार कोर्ट स्तु में धूमाईल रकित वाजर रही, अंगे नोटिस नोटीस में बनने पक्षकारों ने वाद घ्रस थल उपर हाजर रहेवानी खबर अंगेनी नोटेस हो छे आमा जयरे कोई पर जग्या बाबते कए पुआ बाबते जे प्रभ्लम होईछे ज़ि अने दिर नों पचल्ण से लिडे त्यारे बाद अवल जपतिनी नोटिस के वोरन जारे वादी पक्षे के सामा पक्षे जे दावो मनिस्क्यूट प्रकार नो दावो मांडे त्यारे वादी पक्षे यह भी हकीकत उभी था आए के दावो चालता समय वीती जाए अने सामा पक्षे वादी नो लेवनो डूबी जाए ते भी शक केता हो होई त्यारे वादी नी सामे अवल जपती नी मांगनी करे त्यारे कोट ने लागे के सामे वाला ने आदेश के अवल जपती द्वारा हेतु जड़वाई रहे ति हेतु सबब अवल जपती सबब नोटिस काड़े अथवा तो अवल जपती साथे तेमा अवल जपती व पूरी पाड़े तो जेते सामेवाला प्रतिवादी धन्दा रेठार ना मकान जे वस्तु जंगम मिलकत स्वतंत्र पंचों नी हाजरी मां पंचनामू करी दरेक जसन नाम सिती अने संख्याने कीमत लखवी जेटलो रकम दावो हो हो अने ती रकम दोड़ी रकम जेटली जसनो जपती मां लेवी त्यार बाद त्यार बाद त्यार विगतवार रिपोर्ट करी जपती मां लिदेल वस्तु नाजिस्री ने सोपवी आप भी अने जो कोट मा जपती नी लिदेल वस्तु कोट मा राखवानी जग्या नो होए तो जपती लिदेल वस्तु वादी ने बोंड उपर सोपी ज्यारे कोट मंगा आवे त्यारे अथ्वा वस्तु नी हाजरी नी मुकर तारी नकी करेली होए त्यारे तेने रजु करवी त्यार बाद जंगम मिलकतनू वारन ते कई रिते बज़ावन होई छे तेनी सुग प्रोसेज होई छे तो तेमा शुँ उए छे जहरे वादी नी तर्फेर माँ कोट प्रतिवादी सामे दावो मंजुर करियो होई अने दावा अने प्रतिवादी सामे खुकम नामू थेल वरण्ट इशू करे त्यारे आ वरण्ट नी बजंबनी वादी ने साथी राकी ने प्रतिवादी ना रेना गंधाना स्थले बज़ावा जवानू होई छे अने ज्यारे आ those सामेवलाव ने बेलीप वोरंट नी विगत मांची ने समझावी ने वादी नी जे रकम चुकवा निवज़े ते जणावे छे तो चो रकम प्रतिवादी रकम चुकवी आपे तो वोरंट नी पाचल रकम मलया बदलनी पोँच लखी लेवी अने दर्खवास फेसल थाई प्रतिवादी आपे तो ते रिते रिपोर्ट करे नाजी श्री ने मोकलो अने जो वोरंट न आधारे रकम आपपानी आनाकानी करे तो वादी तथा बे पंचो नी आजरी मा जेते दर्शावेल स्थले जंगप मिलकत सर सामान राच रडचिलू जपतिमा जसन नी संख्या त ये रकम नू वोरंट तेना थी डोडी रकम नी वस्तुओनो जपतिमा लईने संजोगो ने आधीन ते वस्तुओ वादी ने बोंड उपर शर्तो मुझब सोपी आपी अथा कोट ने कोट नो आधेश लेवो जो प्रतिवादी रिणाक नी जपति करवाम आवे तो तो ते घ गर्ना रसोय ना साधनो सुवानी पतारी दे मा स्तुरी म मंगल सुत्र वxes वस्तु जपतिमा लेवी आमा एक नियम छे किये yepy वस्तू ले छे त्यारे जे सामान ओउचे अगर घरनुकोई जप्ति करे तो तेमा रसी ने साध नो सुवाना पथारी श्त्री नू जे घरेनू होई छे मंगलसुत्र अन्ने जो धंदानी जग्या उपर करे तो तेना जे ओजार होई छे ते कमाणी करताना साधनों होई छे ते जबतिमानों लेवा लाइक जो सुथार होई छे तो तेना जे साधनों होई छे जो दर्जी होई छो तो तेना सीलाई नो संचो अगेरे ना लेवू ए रितनु प्रोसीजर आ बाबतमा होई छे त्यार बाद कबजा आंगेनों वोरंट तो ते वरंट नी अंदर आ वरंट एवू छे के जारे कोईपन भाड़ा वाली के टेस्पासर वाला जग्या माटे दावा माँ वादी दावो जीती जाए अने तेनी तर्फेण माँ लाबना हुकम नामू था आये त्यारे सामे वाला आ दावानू हुकम नामानू पालन करे नहीं त्यारे कोट माँ वादी के प्रतिवादी सामे खाली कपजा सबंदे दर्ख्वास भरे कोट नियम अनुसार प्रतिवादी सामे एक तप आपवा के ज आद प्रतिवादी सामेख खाली कबजा नी अंग्यानी जरुरी नू वॉरंट इश्व करवां मसा आवे चै जहारे कबजोग हाली न करे त्यारे 伯ारे आ वॉरंट इसु करवां मसा आवे चै आ वोरंट जहारे बेलीब पासे रजू थाई एथो अमले त्यारे बेरीफे जे वोरंट प्रतिवादे सामे काठों मा आयू छे ते वोरंट मा वादी नी अन्य प्रतिवादी निया नाम सर्णामाग छे तेमा मुदत तारिक इशू तारिक साहीत स्री नी सही तथा कोट नो सिको लगावलो छे के नी ते लिफे वादी साथे जही ने जे दावा वाली वाद ग्रस जग्या उपए हाजर थावू साथे बे पंचो हाजर राखवा त्यार बाद प्रतिवादी ने ते वाद वाली जग्या खाली करवानू कहियू अन्य तेनो तेमा रहेल सर सामन हटवानू कही जग्या खाली करावा जो प्रतिवादी स्वेचिक रिते जग्या खाली करी आपे तो ते रिते रोजकाम करी ने वादी ने शांत नीरभई प्रतियक्ष ने परोक्ष रिते कब जो मलयो ते रिते पोँच वादी पांसे थी लेवी और वोरंट पाछल लखावी लेवू जो प्रतिवादी तेना मानसों घरना सब्यों एजन्ट वगेरे वादवाली जिग्या खाली करवानों इनकार करे तो पंचोनी आजरीमा विगतवार पंचनाम करी ने खाली करावाना पंचनामा समये प्रतिवादी के तेना सब्यों अटकायत करे के अलचन उभी करे त्यारे बेली फे ए प्रतिवादी के तेना मानसो परिवार ना सब्योसामे विगतवार पंचोनी हाजरी मा अटकायत पंचनामुकरी ने कोट समक्ष रिपोर्ट करवो आ उप्रांत कोटनु ध्यान दोरी पोलिस बंदोबस्त नी मांगडी ने उपुरोक्त वादवाली जिग्या खाली करावा कई शके छे ज्यारे आरे रितनू होई छे जो आसानी थी जिग्या छोडवा तैयार होई तो ते रितनो रिपोर्ट कोट ने करवा नो अने जो कोई अडचान उभी करे ने खाली करवा रेडी नहों तो पोलिस प्रोटेक्शन नी लेवु अने कोट ने ते रितनो रिपोर्ट करवो ते रितनो पालन करी ने जग्यानो खाली कब जो वादी ने सोपी आप वो त्यार बाद दर्ख्वास्त मां जग्या आँगे नो मनाय हुकम जारे वादी ये प्रतिवादी सामें दर्ख्वास करी होई त्यारे वादी ने देशत होई के शंका होई अने चालू दर्ख्वास्त ना काम मां वादी कोई लेणू प्रतिवादी डुबावी देवाना प्रयास करी रहया वहे त्यारे वादी जालू दर्खवासना काम माँ ओडर नियम ट्रोपन मुझब अर्जी आपे त्यारे कोट सवप्रथम प्रतिवादी सामें नोटिस काडे नोटिस मां प्रतिवादी न जवब संतोस्कारक कोट ने न जणाय तो प्रतिवादी सामें मनाई हुकम फर्माओमां आवे छे अने प्रतिवादी जे स्थावर मिलकत होए तेनू वर्णन होए अने त्या प्रतिवादी आ मिलकत ट्रांसफर गीरो वेचान एसाइन बाडे ना आपवु तेवो मना युकम कोट द्वारा फर्मावमा आवे छे जो प्रतिवादी पोतानी स्थावर मिलकतने तावा मारीने बिजे जता रहल होए त्यारे कोट ने रिपोर्ट करीने आ प्रतिवादी नी जनावेल स्थावर मिलकतना भाग उपर मना युकम चोटाडी बजावानी प्रक्रिया करवानी होई छे जारे ते जिग्ये मानस रेतों नोई तो तेनी उपर जे नोटिस होई छे ते चोटाडी ने तेने बज़ावानों होई छे ते आगल पन महीती आपणे जोई छे आ सबंद मा वादी नी अरजी होई तो तेमा मांगेल दाद मुझब सब रजिस्टार सी ने आदेश करीने आ मिलकत अंगे नो कोई दस्तावेज के साटा खट के अन्य गीरो न करी तेवो आदेश फर्मावी शके छे तेमा शुम होई छे तो तेमा जोई ये तो आ काम नुो महत्वा अने अनिवारिय छे के जैरे कोई दावा मां प्रतिवाधिनी विरुद मां प्रतिवाधि पासे जंगम मिलकत होई त्यारे अथ्वा जारे लाग भाग ना दावामा वेचनी ना दावामा जारे स्थावर मिलकत हराजी करी तेमाथी उपजेल रकम वादी पक्षकार मलवा आ प्रकार ना दावामा पैसानी लेती देती ना दावामा अंतिम तब कमा वादी दर्खास मा प्रतिवादीनी आखरे कोड द्वारा सामें पक्स चे जे मिलकतनु वेचान करवानु ओए ते मिलकत सब्बंदे प्रतिवादीने छेली आखरी ओनी चांसट मिलकतनी हराजीनी सर्तो नकी करवानी नोटिस आप आमाँ आवे चे त्यार बाद मिलकतनु जाहेर वेचान हराजीनु वोरंट इश प्रतिवादीनु पूरु नाम सर्णामोंने मिलकतनु संपूण वर्णन साथे होई छे जेमा जाहेर नामानी एक नकल कोर्टना नोटिस बोड उपर एक नकल सानिक जिग्या इन एक नकल जाहेर साल उपर ने एक नकल माम्लकदार कलेक्टर कचरीमा नोटिस बोड उपर चोटाडवानी चोटाडीने बजावन होई छे आ जाहेर नामों मुझब 35 दिवस पचिना दिवस नी तारिक हराजीनी तारिक नकी थाई छे तेमा सव प्रतम तारिके बेली फे दावावाली स्थानी जिग्ये वादीनी आजरीमा ढोल पीटावी ने हराजीनी बोली तथा शर्तों नकी करवानूं होई छे आ हराजी मा भाग लेनार सक्षो ना नाम सर्नाम लखवाने किमतों बोली बोलावी रकम लखवी तियार बाद छेले उचो बाव बोलाए तियारे हराजी मुलतवी राखीने बीजा दिवसे फरिथी एज जग्याई हराजी करवी येने फरिथी बोली बोला आए तेमा छेलो भाव उचो होई छे ते नकी करीने नाजी स्रीने सुपरत करवत्यार बाद बीजा दिवसे ते हराजी नाजी स्री पाचे छेलले आखरी हराजी था आई छे तेमा बेलिफ नी मेन तने जवाबदारी सवथी वदू होई छे आज ये दरेक बाबदो छे तेना रिपोर्ट जे प्रकारना थाई छे तेना रिपोर्ट माटे पन हुँ एक आगल वीडियो बनाईश आ फक्त माहिती माटे छे आपन खास याद राखू बेलिफ नी मेन एक्जाम मा आना प्रश्णों होई छे लास्ट येर पन आना रिलेटेड घणा प्रश्णों पूछाना हाता नेक्स्ट वीडियो मा आपने जान शुँ के समन्स, नोटिस, वोरंट जे बजावानी होचे त्यार बाद बेलिफ ये काई रितनो कोटने रिपोर्ट करवान होई छे अने पंच नामू जयारे करिये छे त्यारे पंच नामू काई रिते करवान होई छे त्यन्यों एक्जाम्पल सहीद हुँ तमने बत आविश जे नेक्स्ट वीडियो मा आपड़े लाईने आविशू त्या सुधी जो तमने कोई प्रश्णों होए तो तमें चोकस्ती पूछी शको छो Till then be happy, stay updated, thank you